आज मैं आपसे बहुत ही आसान और टेस्टी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो ये है फ्रेंड्स सोया की पत्तियाँ, यानी इसे Dill Leaves भी बोलते हैं। आपके शहर में इसे क्या बोलते हैं ज़रूर बताइएगा। इन पत्तियों में बहुत ज़्यादा खुशबू होती है और हेल्थ बेनिफिट से भरपूर होती है फ्रेंड्स। इसकी आपको है ना डंडियाँ मोटी वाली नहीं लेना है, पतली डंडियाँ हैं वही आपको लेना है। मोटी डंडियाँ लेंगे तो रेसिपी परफेक्ट नहीं बनेगी। इसे अच्छी तरह से वॉश करके स्ट्रेन कर लेना, यानी अच्छी तरह से इसे सूखने देना थोड़े टाइम, और इसके बाद आप इसको एकदम फाइन चॉप कर लें। इसकी मैंने टिक्कियाँ भी बनानी बताई थी बहुत ही कम तेल में, जो आपने बहुत पसंद की। आज एक अलग रेसिपी शेयर कर रही हूँ जिसे आप ब्रेकफास्ट में, लंच, डिनर कभी भी एंजॉय कर सकते हैं। तो इसमें हम डाल देंगे तीन बड़े चम्मच के करीब दही, दो चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट, मिर्ची का पाउडर, नमक डाल दे स्वाद अनुसार। साथ ही मैं इसमें डालेंगे धनिया का पाउडर और इसमें डालूंगी मैं चाट मसाला और इसमें जाएगा भुना जीरा का पाउडर और थोड़ा सा शुगर। एक चम्मच के करीब शुगर डाला है और एक चम्मच तेल डालूंगी ताकि ये मॉइस्ट बने हमारी रेसिपी। अब आपको इसको हाथों से अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि इसका पानी जो छूटेगा उसी में हम इसका आटा लगाए देंगे। इसमें एक्स्ट्रा पानी बहुत ही कम मैं ऐड करने वाली हूँ फ्रेंड्स। इसमें अब मैं ऐड कर लूँगी गेहूं का आटा। अगर आपको थोड़ा खस्ता पसंद है तो आप एक दो चम्मच बेसन भी इसमें ऐड कर सकते हैं। इसे मिला लूँगी। बातों बातों में एक चीज़ मैं इसमें डालना भूल ही गई, तो वो है फ्रेंड्स अजवाइन। तो मैं यहाँ एक चम्मच अजवाइन को इसमें ऐड कर रही हूँ। आप पहले ही इसे ऐड कर ले, थोड़ा सा क्रश करके हाथों से ऐड कर लीजिएगा। और अब मैं थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ, यानी दो चम्मच के करीब ही मैंने इसमें पानी ऐड किया है। और मैंने इसका जो जैसे रोटी का आटा लगाते हैं उसी तरह से मैंने इसका आटा लगा लिया है। ऊपर से थोड़ा सा ऑयल लगा दूंगी और चिकना कर लेंगे हम आटे को। ये देखिए आटा एकदम अच्छी तरह से चिकना हो चुका है। अब 10 मिनट के लिए इसे कवर करके छोड़ दूंगी ताकि आटा अच्छी तरह से सेट हो जाए। अब एक लोई ले लेंगे और इसे हम सूखे आटे में लपेट लेंगे। आपको जितने बड़ा छोटा पराठा बनाना है उस हिसाब से आप लोई ले लें, इसे सूखे आटे में आप लपेट लें। और सबसे पहले आप एक पतली सी रोटी बेल लें, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, एकदम परफेक्ट ये रेसिपी बनती है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा टेस्टी, ज़रूर ट्राई करें। यहाँ मैं एक ट्विस्ट देने वाली हूँ तो आप देखते जाइए। इसमें मैं लगा रही हूँ देसी घी, अच्छी तरह से आप देसी घी लगाएं। और मेरी डॉटर को खाना है ये, उसे तीखा खाना बहुत पसंद है, तो मैं यहाँ ठेचा अप्लाई कर रही हूँ, यानी इसके साथ आपको कोई सब्जी वगैरह भी खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इटसेल्फ ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। इसे अच्छी तरह से स्प्रेड कर लिया है। अब मैं इसे फोल्ड कर लूँगी हाफ में, क्योंकि मैं इसके ट्रायंगल पराठे बनाने वाली हूँ। आप चाहे तो सिंपल ऐसे भी सेक सकते हैं, जैसे थेपला बनाते हैं उस तरह से।
और मैंने दूसरे साइड भी थोड़ा सा घी और ठेचा अप्लाई कर लिया है और इसे ट्रायंगल फोल्ड दे दूँगी। ये देखिए एकदम बढ़िया है ना, एकदम बढ़िया ट्विस्ट। अब चलिए इसे भी मैं थोड़ा सा सूखा आटा में लपेट लूँगी और अब ट्रायंगल पराठे हम बेल लेंगे। जनरली मैं सुबह टिफ़िन के लिए बनाती हूँ तो मैं थेपला जैसे एक गोल बेल लेते हैं उसी तरह से मैं बेल के इसे सेक लेती हूँ। बट आज स्पेशल ट्रीटमेंट क्योंकि वो घर पर है, उसे खाना है, तो मैंने इस तरह से बनाया, तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूँ। गरम तवे पर इसे उलटते पलटते हुए घी लगा के मैं सेक रही हूँ ताकि अच्छा ये क्रिस्प भी बने, क्योंकि मेरी डॉटर को क्रिस्प भी थोड़ा पसंद है। तो अब मैंने फ्लेम को मीडियम कर लिया है, मीडियम फ्लेम पर ही मैं इसे सेकूँगी दोनों साइड एकदम अच्छी तरह से इस तरह से दबाते हुए। ये फूलेगा भी, लेयर इसमें निकलने वाले हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए हमारे जो सोया के पराठे हैं वो बनके रेडी हैं। आप थेपले बोल सकते हैं, पराठे बोल सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी ये लगता है। इटसेल्फ एक फुल मील आप बोल सकते हैं, क्योंकि सब्जी आ गई, आटा आ गया, इसके साथ और कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं है। आप दही के साथ एंजॉय करें या आप ऐसे भी इसे खा सकते हैं। ये देखिए पूरे लेयर अच्छी तरह से निकल रही हैं, ये देख सकते हैं आप। तो ये वीडियो आप कौन से शहर से देख रहे हैं ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। और ये जो सब्जी है इसको क्या बोलते हैं और आपके शहर में मिलती है कि नहीं ये भी बताइएगा। चलिए मैं तो जा रही हूँ इसे एंजॉय करने, आप भी बनाएं और एंजॉय करें। Like, share and subscribe my channel. Till then take care, bye bye.